वेल दोस्तो यार काफी टाइम से होंडा की एक्टिवा एलेक्ट्रिक स्कूटर के उपर अपडेट जो है कंपनी के तरब से देखने को नहीं मिल रहे थे क्योंकि हमने काफी वीडियो बनाई होंडा एक्टिवा एलेक्ट्रिक के उपर features के बारे में बात किया range के बारे में बात किया बैटरी के बारे में बात किया लेकिन यार काम की चीज यार launching कप तक होने वाले इसके उपर बताओ यार इसे काफी comment आ रहे थे तो गाइस detail में वीडियो आज चुका है और दोस्तों यह जो है लेटस अपडेट है जो कि एटो कार वेबसाइट और रुशलैन वेबसाइट पर भी यह आज चुका है तो पूरा detail article का टुजे detail आपको है पर देखने को मिलेगा और आप सब ने काफी अच्छा response दिया है हमारे काफी वीडियो जो है एक्टिवा इलेक्ट्रेक स्कूटर के उपर आये थे जो कि इंडिया में रहने वाला है और सबसे पहला बात तो यह अच्छी है कि एक जो प्लैंट होगा वो पूरा इवी के लिए बनाने वाले है पूरा इवी के लिए मतलब जो होंडा की अपकमिंग इलेक्ट्रिक स्कूटर होगी या अपकमिंग में जो भी कुछ आएगा इनकी तरफ से अपकमिंग इलेक्ट्रिक बाइक भी हो सकती है वैसे और भी कही सारे जो है नए नए प्रोड़क आने वाले है होंडा जो है इंडिया के बाहर भी काफ़ी अच्छा रिस्पॉंस निकाल रहा है होंडा की जो गाइस क्वालिटी है वो दूसरे EV से हम कंपेर नहीं कर सकते इसलिए और भी कही सारे customer जो है इस trusted brand की electric scooter के लिए रुके है तो इसलिए Honda जो है पूरा EV plant लेकर आने वाला है अपकमिंग EV जो है तपाही करने वाला है लेकिन सबसे पहले जो है Honda की Activa के उपर 90% customer अभी तक वेट कर रहे है अगर हम बात करें के अपकमिंग electric scooter के बारे में सब company में पहले unveil किया था उसके बाद next Activa EV को भी unveil किया था और तीसरा जो है थोड़ा सा small है बट जो city में यूज़ करते है इसको कम range चाहिए उनके लिए वो looks जो है best हो सकता है लेकिन इंडिया में जो है बिदक कौन सा model आएगा इसके उपर अभी तक काफी discuss चल रहा है बट जैसे मैंने starting में बोला कि 90% जो customer की requirement है वो तो Activa electric के लिए रहने वाली है और अल्रड़ी हमने काफी वीडियोस में बता आता कि Activa EV जो होंडा first electric scooter लेकर आने ही आने वाला है क्योंकि Activa के उपर ज्यादा response और ज्यादा active look जो आपको वहाँ पर देखने को मिल जाता है अब पहले देखा यार company ने 2024 में बोला था लेकिन उससे पहले उन्होंने काफी पहले भी बोला था कि यार Honda की first electric scooter आने वाली थी लेकिन delay होते होते इन्होंने जैनवरी 2024 बोला उसके बाद मार्च 2024 बोला और अभी इनका जो कहना है कि मेज जुले तक ही आपको देखने को मिलेग लेकिन जो अपडेट निकल के आया है एटो का और वेबसाइट एंडरुश लैन वेबसाइट पर तो उन्होंने वहाँ पर लिखा है कि इनका जो प्रोड़क्शन लाइन अप होगा वो मतलब जो नया प्लैंट आने वाला है वो स्टार्ट अप हो गयारा पुरा कंप्लेट होने तक 2024 एंडिंग हो सकता है लेकिन यसी बात नहीं कि वो 2024 के एंडिंग तक जाएगा क्योंकि कंपनी जो उससे पहले ही इंडियन मार्केट में अपने इलेक्ट्रिक स्कूटर को लाँच करने वाली है जिसको आप बोल सकते हो 2024 के मिड के बाद आपको होंडा की फर्स्ट इलेक्ट्रिक स्कूटर लाँच होगी यह तो बात कंफर्म है क्योंकि डिलिवरी जो इनकी फ्ली सी लेट होगी जो कि 2025 के स्टार्टिंग में आपको डिलिवरी देखने को मिलेगी लेकिन जो इलेक्ट्रिक स्कूटर होगी वो 2024 के इंडिंग से पहले ही लाँच होने वाली एपको 85 पेज का स्पीड मिल जाता है नए टेकनोलोजी की मोटर देखने को मिलेगी जो इस एलेक्टरिक स्कूटर का लुक रहेगा वो पूरा मेटल बॉड़ी में रहने वाला है तो आगे जाकर जो ही बाज़ की जो स्पीटक एलेक्टरिक स्कूटर है उसको ए क्टकर आराम से दे सकती है अब बात करते हैं में प्राइसिंग के बारे में किया रहेगी तो हमने काफी वीडियो में बताए कि आभी की जो एक्सपीटि यं रहेगी तो हमने कहसे हैओ best option हो सकता है क्योंकि one time investment है and long time तक चलने वाला है क्योंकि mainly जो है electric scooter में maintenance जो रहता है वो battery का रहता है and service का रहता है जो कि आपको आगे जाकर पच्ताना ना पड़े इसलिए आप जो अच्छे brand के तरफ जाए इसलिए मैं हर वीडियो में बोलता हूँ कि आपको अच्छे brand के electric scooter लेनी चाहिए अगर आपके पस थोड़ा और भी time है तो आप रुख सकते हो इतनी जिल्दी नहीं है तो आपके लिए होंडा की ये electric scooter रहने वाली है तो चली काईज मिलते अभी next वीडियो में